नमस्कार दोस्तो क्या हाल चालें और सब बढ़िया दोस्तो क्या कभी आपने सोच है कि अगर हमारे हाथ पर दो बूंद लावा गिर जाए तो क्या होगा अगर नहीं जानते इसलिए तो आता हूं मैं आपको ऐसे इफेक्ट से रूबरू कराने के लिए दोस्तो अगर आपके हाथ पे थोड़ी सी गर्ण बिर जाती है तो बहुत थंडा महसूस होता है या फिर आपके हाथ के उपर गरम चाय गर जाय वो भी जरन कर देती है जोस्तो अब आप ये सोचिए कि अगर आपके हाथ के उपर दो बूंद लावा गिर जाए आपकी स्क्रिन पूरी तरह से जल जाएगी और ये चाय और उबले हुए पानी से भी जादा काफी दर्दनाक साबित होगा चलिए ये तो हो गई हाथ की बात अगर हमें लाबे में गिर जाएं तो क्या होगा ये तो पक्का कंफरम है कि हमारी मोत तो पक्की है किन ये कोई मोत ऐसी वैसी मोत नहीं होगी लावा के अंदर गिरते ही आपकी हड्डियां गल जाएंगी और आपका खून उबलने भी लगेगा आपके फेफडों का तो अस्तित भी नहीं बचेगा के बोडी के पाट का भी कुछ भी अंस नहीं बचेगा तो कुछ समझे कि अगर हम लावे में गिर जाए या फिर दो बूंद ल सुकरिया यार